Poco F3 और Mi 11x device के लिए यहाँ पे एक अनदर Project Infinity X का अपडेट आ चुका है, जो कि रियल में इस बार काफ़ी कुछ इंप्रूवमेंट प्रोवाइड करता है। और गूगल जो आजकल बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम कर रहा है सेफ्टी नेट से रिलेटेड, उससे रिलेटेड यहाँ पे बिग इंप्रूवमेंट यहाँ पे किया गया है इसके सेटिंग के अंदर, जिसकी हेल्प से आप विदाउट रूटिंग के सारी चीज़ों को फिक्स कर सकते हो और आप सारे Benifits ले पाओगे। लेकिन क्या है सेटिंग, कैसे यूज करना है, क्या क्या कस्टमाइजेशन आपको देखने को मिलता है इस वीडियो में, सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ। बस ज़रूरत है आपको लास्ट तक वॉच करने की, और वीडियो अच्छा लगता है तो यार लाइक कर देना, चैनल पर नया है तो Subscribe. अगर आपको ये वॉलपेपर चाहिए तो मैं इसके रोम के डाउनलोड लिंक के साथ दोनों वॉलपेपर का लिंक अटैच कर दूंगा, आप वहां से निकाल लेना, ठीक है। उसके बाद आप यूज कर पाओगे। अगर हम इसकी बात करें तो आपको देखने को मिल जाता है ये है हमारा 2.9, में भी कुछ दिन पहले भी आपने 2.9 देखा होगा, बट ये उसका एक अपडेटेड वर्जन है जिसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ को ऐड किया गया है, जो कि आपके डेली लाइफ में बहुत ज़्यादा काम करने वाला है। और आपका जो टेंशन रहता है ना, रूट करना, पैचे डालना, सारी चीज़ें फिक्स करना, उससे आपको छुटकारा मिल जाएगा। तो ये चीज़ आपको दिखाऊंगा मैं। हमारे मेंटेनर का नेम आपको देखने को मिलता है, 1 जून का यहाँ पे अपडेट है। यहाँ पे कर्नल आप देख सकते हो नो वाला यूज करा गया है, और के सी I think यहाँ पे सपोर्टेड आपको मिलता है। तो आप चाहो तो डालो, मत डालो, मर्जी आपकी है। जेस्चर्स के अंदर आपको यहाँ पे quick tap, open camera, parcel वगैरह आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो कि आप यहाँ पे यूज कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आती। अब डेटा सेशन भी है, जहाँ पर आप ओल्ड अपडेट पे हो गए तो यहाँ पे अपडेट नज़र आ गया होगा आपको अब तक। अनदर यहाँ पे आपको प्रोफाइल मिलता है, जिससे आप अपने फ़ोन के परफॉर्मेंस को बूस्ट कर सकते हो जैसा चाहो वैसा उतने लेवल तक, जो कि काफ़ी सही है। अनदर यहाँ पे आपको सेफ्टी एंड प्राइवेसी के अंदर फेस अनलॉक फिंगरप्रिंट तो देखने को मिलता ही है। यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है रिस्ट्रिक्ट यूएसबी का ऑप्शन, जो कि काफ़ी सही है, और डिवाइस आपका इनक्रिप्टेड है जो मिलता है। साथ साथ बैटरी के अंदर आपको ज़्यादा कुछ नहीं देखने को मिलता, लेकिन स्लीप का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है, जो कि आप सेट कर सकते हो। आइडल ड्रेन भी आपको मिल जाता है, चार्जिंग कंट्रोल भी आपको यहाँ पे मिलता है। साउंड के प्रोफाइल पे आपको यहाँ पे मी का जो डायरेक्ट साउंड इफेक्ट इन्हेंसर है वो आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि आप यूज कर सकते हो, और काफ़ी अच्छा खासा आपको ऑडियो में फील आने वाला है। बाकी यहाँ पे नोटिफिकेशन हिस्ट्री, कूल डाउन वगैरह के कॉमन से ऑप्शन आपको मिलेंगे। ऐप्स के अंदर आप है जो लॉक कर सकते हो, क्लोन कर सकते हो, और गेम स्पेस वगैरह भी आपको यहाँ पे मिल जाता है। साथ साथ यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं वही बेसिक से ऑप्शंस वगैरह, जो कि आप यूज कर पाओगे। अनदर वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं वही सिंपल से डिफॉल्ट वॉलपेपर, बाकी आप अपने नीड के हिसाब से डाल सकते हो जो भी आपको चाहिए। बाकी कैमरा वगैरह और बाकी चीज़ें के शॉर्टकट आइकन चेंज कर सकते हो। ये हमारा लॉक स्क्रीन वगैरह है, जहाँ पे एओडी अगर आप यूज करते हो तो इसका जो कस्टमाइजेशन एक्स्ट्रा मिलता है ना क्लॉक से रिलेटेड, वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है हमारे एओडी के ऊपर, जो कि भाई मुझे रियली में पसंद आता है और I hope कि आपको भी पसंद आएगा। कलर वाइज जैसा थ्री टाइप का यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। डार्क मोड का फीचर्स, ऑटो ब्राइटनेस आपका वर्किंग है। साथ साथ यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है रिफ्रेश रेट, यहाँ पे आपको टैप टू डॉज का भी ऑप्शन आपको देखने को मिलता है, जो कि आप ऑन कर सकते हो। यहाँ पे पर ऐप का ऑप्शन मिल जाता है, डीसी डिमिंग भी आपको यहाँ पे मिलता है, और यहाँ पे एच बी एम भी देखने को मिलता है, जो कि ये वाला मेरा ऑन नहीं हो रहा, लेकिन हाँ ऑटोमेटिक वाला आप है जो यहाँ पे ऑन करके यूज कर सकते हो। टच रिस्पॉन्स को आप थोड़ा और बेटर कर सकते हो इस सेटिंग का यूज करते हुए। अनदर आता है इसका ह्यूज कस्टमाइजेशन, जहाँ पे डिफॉल्ट स्टॉक वाला जो मोनेट इफेक्ट कस्टमाइजेशन है वो आपको मिल जाएगा। साथ साथ यहाँ पे आपको जो वॉलपेपर जो कि हमारा एंड्रॉयड वाला है वही आपको देखने को मिल जाता है, जो कि सही है। यहाँ पे आपको थीम्ड आइकन मिलता है, जहाँ पे वॉलपेपर के अंदर आप ब्लर इफेक्ट वगैरह डाल सकते हो, जो कि आपका प्रॉपर काम करता है, कोई इशू नहीं आता। बूट एनिमेशन में दो बूट एनिमेशन है, गूगल का और इसका खुद का। सेटिंग का यूआई में आप रैंडम जैसा चाहो वैसा रख सकते हो। अभी आपने लुक देख ही रखा है कैसा मैंने रख रखा है, बट यहाँ से अगर मैं चेंज करता हूँ तो यहाँ पे आपको डिफरेंट लुक देखने को मिलता है, जो कि 2.9 का अपडेट में ही I think add हुआ था। तब देखो यहाँ पे अब डिफरेंट आ चुका है। तो इस तरीके से आप अपने लुक के अंदर बदलाव ला सकते हो। सिंपली यहाँ पे जाने के बाद जैसा चाहिए वैसा आप यहाँ पे रख सकते हो और एक काफ़ी ज़्यादा यूनिक सा लुक देता है। बाकी यहाँ पे फॉन्ट्स वगैरह के जो प्रीव्यू यहाँ पे नज़र आते हैं काफ़ी अच्छे तरीके से नज़र आते हैं। आइकन पैक वगैरह सेम उसी तरीके से है और ये कॉमन सी चीज़ें हैं। और यहाँ पे वॉल्यूम के अलग अलग स्टेप दिए गए हैं, जो भी आपको अच्छा लगता है यूआई वगैरह वॉल्यूम वाला वो आप यहाँ पे है जो रख सकते हो। और जैसे ही करोगे उसके बाद ये अप्लाई हो जाता है और आपको यहाँ पे लुक में चेंज देखने को मिल जाता है। बाकी यहाँ पे नेप बार वगैरह का ऑप्शन आपको मिलेगा। अनदर आता है स्टेटस बार, जहाँ पे स्टेटस बार से रिलेटेड आपको शॉर्टकट ऑन एंड ऑफ का ऑप्शन मिल जाता है। क्लॉक का कस्टमाइजेशन है, बैकग्राउंड चिप जो कि मैंने यहाँ पे डाल रखा है आप यहाँ से बदल सकते हो जैसा कि आप देख पा रहे हो। अनदर बैटरी है और यहाँ पे आपको है जो ऑन गोइंग चिप का देखने को मिलता है ऑप्शन, यानी म्यूजिक प्ले कर रहे हो, प्ले स्टोर कुछ भी डाउनलोड कर रहे हो उसका शॉर्टकट यहाँ पे दिखाई देता है, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इसे डाउनलोड करने आता हूँ तो आप यहाँ पे देखोगे कि एक शॉर्टकट बन जाता है इस जगह पे, जो कि आप देखो प्ले स्टोर के ऊपर साइन आ गया और ये फिलअप हो रहा है राउंड सर्कल में। तो ये चीज़ें आप यहाँ से एक्टिवेट कर सकते हो, जो कि काफ़ी सही है। आप चाहो तो इसे प्रोसेस बार में भी डाल सकते हो या फिर गोल आइकन पे भी रख सकते हो। बाकी यहाँ पे फोर जी एल टी को स्विच करने का एक नया ऑप्शन आ गया जो कि कुछ टाइम पहले गायब था। उसके बाद यहाँ पे मिसलेनियस के वही सारे ऑप्शंस हैं, पैडिंग कंट्रोल आपको देखने को मिल जाता है। अनदर यहाँ पे क्यू एस के अंदर आपको quick pull down, data usage वगैरह, ड्यूल टोन का ऑप्शन आपको मिल जाता है। यहाँ पे आप जो एनिमेशन वगैरह बदलाव ला सकते हो, जो कि इस तरीके से आप देख रहे हो एनिमेशन, ये चीज़ें कर सकते हो। और ये रो एंड कॉलम मैंने मैनेज कर रखा है, कितना डेटा आप यूज करते हो डेली का, वो चीज़ें यहाँ पे आपके ट्रैक होते रहेंगे, जो कि काफ़ी सही है। अनदर यहाँ पे आपको रीफर इफेक्ट्स वगैरह मिल जाता है, क्यू एस के क्लॉक स्टाइल वगैरह देखने को मिल जाता है, जो कि मैं यहाँ पे इस तरीके से यूज कर रहा हूँ। अनदर यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है, यहाँ पे लेआउट्स वगैरह चेंज करने का ऑप्शंस वगैरह है। यहाँ पे रो एंड कॉलम, जहाँ से मैंने कॉलम को यहाँ पे बदल रखा है, जैसे कि आप देख पा रहे हो थ्री थ्री आपको देखने को मिल रहा है। तो इनका यूज करते हो आप चीज़ें बदल सकते हो। बाकी ब्राइटनेस स्लाइडर, ब्राइटनेस स्लाइडर का लुक कैसा होना चाहिए, जैसा कि मैंने यहाँ पे इस तरीके से चेंज कर रखा है, वो चीज़ आप यहाँ से बदल सकते हो। अगर मैं यहाँ पे थंब वाला कर देता हूँ तो आप देखो कि यहाँ पे इसका जो लुक है वो चेंज हो चुका है। तो इस तरीके से ये चीज़ें आप यहाँ से बदल सकते हो और हैप्टिक भी इनेबल कर सकते हो। ये है हमारा ए ओ डी कस्टमाइजेशन। अगर आप ए ओ डी यूज करते हो तो यहाँ से अपने ए ओ डी क्लॉक वगैरह को और बाकी इफेक्ट्स वगैरह, लाइट वगैरह को कस्टमाइज कर पाओगे।
बटन कस्टमाइजेशन में आपको बैकअप का, आंसर कॉल का, वॉल्यूम परसेंटेज वगैरह का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। पावर मेनू के अंदर आप यहाँ पे एडवांस पावर मेनू और बाकी अदर चीज़ें शॉर्टकट इनेबल कर सकते हो। अनदर नोटिफिकेशन के अंदर आपको हैंड्स अप, यहाँ पे कॉम्पैक्ट का ऑप्शन मिल जाता है, आइलैंड का ऑप्शन है, कॉलिंग से रिलेटेड वाइब्रेट का फीचर्स है। और हाँ, साथ ही साथ यहाँ पे आपको कॉल रिकॉर्डिंग का बेनिफिट मिल जाता है। कॉल रिकॉर्ड के साथ यहाँ पे वाइब्रेट का भी फीचर्स मिलता है, क्योंकि यहाँ पे स्टॉक डायलर नहीं है, यहाँ पे डिफरेंट डायलर है जो कि हमें हमेशा देखने को मिलता है इस ओएस के अंदर। तो ये चीज़ काफ़ी सही है। बाकी यहाँ पे फ्लैश लाइट का ब्लिंकिंग रेट भी आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो अगर आप ऑन रखते हो तो, जो कि मैं पर्सनली ऑन नहीं करता। नेविगेशन के अंदर आपको देखने को मिलता है इस तरीके से ऑप्शन, जहाँ पे सर्कल टू सर्च वगैरह दिया गया है, यह ऑप्शन है और ये पहले मिसिंग था जो कि अब ऐड कर दिया गया है, जो कि हमारा I M E number वगैरह है। इसके बाद यहाँ पे आपको वही बेसिक से ऑप्शन मिलते हैं और यहाँ पे जो जेस्चर्स है ये भी पहले नहीं था एडवांस वाला, तो ये भी यहाँ पे अब ऐड हो चुका है, जो कि काफ़ी सही है। साथ साथ यहाँ पे हमारा एंड्रॉयड 15 का साइड बार है, फ्री फॉर्म का ऑप्शन आपको मिलता है और यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट फीचर्स यूज किया गया है जो कि मोस्टली कस्टमर यूजर्स कहते हैं कि ये चीज़ तो होना ही चाहिए। जैसे कि आपको देखने को मिलता है अनलिमिटेड स्क्रीन रिकॉर्डिंग साइज जो कि लिमिट का आता है उसे हटा दिया गया है। वाइब्रेट ऑन स्क्रॉलिंग वगैरह है, ऐप डाउनग्रेड कर सकते हो। यहाँ पे स्टोरेज स्पूफ का ऑप्शन है, नो रिस्ट्रिक्शन का ऑप्शन मिल जाता है, hide capture screen status, ignore window secure, और यहाँ पे ऐप लिस्ट हाइड कर सकते हो। यहाँ पे डेवलपर स्टेटस वाला जो प्रॉब्लम करता है कोई कोई एप्लीकेशन उसे आप यहाँ पे हाइड कर सकते हो। और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट जहाँ पे स्पूफिंग से रिलेटेड बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं, जैसे गेमिंग का है, टेंसर वगैरह का है। यहाँ पे इसे ऑफ रख लेना क्योंकि अब यहाँ पे एक नया ऑप्शन आ गया है जो कि लोड की बॉक्स का है। यहाँ से बस आपको वर्किंग की बॉक्स को लोड करना है और आपका सेफ्टी नेट वगैरह सब कुछ पास हो जाएगा। फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे क्लीन कर देता हूँ जो कि मैंने ऐड कर रखा था और सेफ्टी नेट में आपको दिखाने आऊँ तो यहाँ पे आप देखोगे कि हमारा यहाँ पे सब कुछ फेल देखने को मिल रहा है। बट बस यहाँ पे सिंपल आके एक वर्किंग की बॉक्स को अगर मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ जो कि बैन नहीं हुआ हो गूगल की तरफ से, तो बस यहाँ पे काम हो गया। अब यहाँ पे सिंपली चेक करूँगा और मेरा ये तीनों पास रहेगा और जो प्ले स्टोर आपका यहाँ पे फेल शो कर रहा था, अनसर्टिफाइड शो कर रहा था, वो भी अब आपको सर्टिफाइड शो करने लग जाएगा, क्योंकि यही सबसे बड़ा एडवांटेज है इस की बॉक्स के बेनिफिट का, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो पास हो गया। और यहाँ पे आप प्ले स्टोर पे आओगे तो प्ले स्टोर अभी मैंने आपको कुछ देर पहले दिखाया ही था कि फिक्स है, तो ये चीज़ आपको यहाँ पे फिक्स देखने को मिलेगा जैसे आप की बॉक्स वगैरह है जो अप्लाई कर देते हो तो। अगर इन फ्यूचर आपका की बॉक्स बैन हो जाता है गूगल की तरफ से तो आपको फाइंड करना पड़ेगा telegram पे या कहीं से भी, और पॉसिबल रहा तो मैं अपने telegram चैनल पे दे भी दूंगा जब भी अपडेट आएगा तो। तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना telegram वगैरह को और यूट्यूब चैनल को भी। तो बस सिंपली लोड करना और आपका काम बन जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे तीन चार की बॉक्स देखने को मिल रहे हैं, बाकी अदर ब्लॉक हो चुके हैं, लेकिन अभी जो वर्किंग है वो मैं आपको यहाँ पे दे दूंगा। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फीचर्स है और धीरे धीरे सभी कस्टमरों में ऐड किया जा रहा है, जो कि बहुत अच्छा स्टेप लिया गया है हमारे मेंटेनर्स के तरफ से। साथ ही साथ यहाँ पे आपको टीम सपोर्ट वगैरह देखने को मिल रहा है जो कि सही है। अनदर यहाँ पे बात करें एक सबसे बड़ा ड्रॉबैक की कि बाय डिफॉल्ट यहाँ पे कैमरा हमारा नॉर्मल देखने को मिलता है, जिसके अंदर यहाँ पे इस तरीके से आपको फ्लिकर देखने को मिल रहा होगा। लेकिन आप जी कैम वगैरह यहाँ पे डालते हो, अगर आप जी कैम यूज करते हो तो उसमें कोई दिक्कत नहीं आता, बट स्टॉक कैमरे का है प्रॉब्लम और स्टॉक कैमरा कोई खास है नहीं, तो उसे आप यहाँ पे इग्नोर कर सकते हो। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि बूट लोडर हमारा लॉक शो कर रहा है की बॉक्स अपडेट करने के बाद, लेकिन जब तक मेरा की बॉक्स अपडेटेड नहीं था, यहाँ पे बूट लोडर है जो अनलॉक शो कर रहा था। मैं आपको यहाँ पे स्क्रीनशॉट दिखा देता हूँ, I think मेरे पास होगा अवेलेबल। सो किधर गया भाई हमारे पास की बॉक्स का, सॉरी I think मैंने स्क्रीनशॉट नहीं लिया था, लेकिन हाँ जैसे आप की बॉक्स अपडेट कर देते हो यहाँ पे आपका ये लॉक का भी फीचर्स ऐड हो जाता है, जो कि पहले से आपका यहाँ पे अनलॉक रहता है। तो ये भी काफ़ी अच्छी चीज़ यहाँ पे करी गई है। अब रही बात परफॉर्मेंस रिजल्ट वगैरह क्या कुछ कैसे आता है, तो यहाँ पे मैंने इसका वनीला नहीं जी ऐप्स वाला वर्जन यूज़ किया है, जहाँ पे इतने सारे ऐप आपको देखने को मिलते हैं, बाकी आप नीड के हिसाब से डाल सकते हो। अनदर यहाँ पे जो कि है हमारा ये लॉक स्क्रीन का ब्लर इफेक्ट्स वगैरह जो कि सेटिंग दिया गया है, वॉलपेपर का काम करता है हमारा। कैमरा वगैरह भी हमारा यहाँ पे वर्किंग रहता है। और साथ ही साथ यहाँ पे मैं आपको दिखाऊँ हमारा अनटू स्कोर जो कि ओवरऑल काफ़ी अच्छा खासा रहता है, जहाँ पे हीटिंग ज़्यादा नहीं गेन किया है इसने। साथ साथ बैटरी ड्रॉप की बात करें तो 41 से मॉर्निंग में आता है 38, जहाँ पे आप देख सकते हो 3% का बैटरी ड्रॉप है ओनली ऑन 8 आवर्स के अंदर, जो कि मैं कहूँगा काफ़ी अच्छा है, कोई बुरा नहीं है। साथ साथ यहाँ पे हमारा जो सी पी यू थ्रोटल है 3,35,000 मैक्स और मिनिमम यहाँ पे 2,86,000 नाइन्टी का परसेंटेज, जो कि ये भी काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है, काफ़ी इंप्रूव्ड और स्टेबल देखने को मिलता है। वहीं पे चार्जिंग की आप देख सकते हो यहाँ पे 35 मिनट के अंदर 49% गया है, 35 मिनट के अंदर ही, जो कि ये भी काफ़ी सही स्पीड हमें देखने को मिलता है। वहीं पे गीकबेंच भी ओवरऑल काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन आपको देखने को मिलता है, इसमें कोई दिक्कत है जो हमें नहीं आती। गेमिंग सेटिंग भी आपको अनलॉक मिलता है, फोटो स्टोरेज भी यहाँ पे अनलॉक मिलता है, क्योंकि इसकी सेटिंग तो मैंने आपको शो कर ही दिया था। बाकी कैमरा वगैरह हमारा काम करता है, कोई इशू वगैरह नहीं आता। और डिवाइस सर्टिफिकेशन और सेफ्टी नेट वाला तो मैंने आपको यहाँ पे शो कर ही दिया है। तो रोम तो भाई रियली में मुझे काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन लगा है और मेरे तरफ से रिकमेंडेड भी होने वाला है, क्योंकि कस्टमाइजेशन जितना ज़्यादा है और उतना ज़्यादा आपको यहाँ पे परफॉर्मेंस वगैरह भी इंप्रूव्ड देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी बड़ा प्लस पॉइंट मैं कहूँगा। यहाँ पे जो कुछ भी मैंने आपको बताया सब कुछ काफ़ी मज़ेदार और दमदार था, बट यहाँ पे स्टिल दो बग है जो कि अभी के टाइम पे कॉमन है हर एक कस्टम रोम यूएसपी यूजर्स के लिए, चाहे आपके पास Mi 11X हो, Poco F6 हो या F4 हो, सभी में मैंने ये चीज़ नोटिस किया है अभी के टाइम पर और यूजर्स भी इसके बारे में रिपोर्ट कर रहे हैं, वो ये कि जब भी आप यहाँ पे अलार्म सेट रखते हो और अपना ब्लूटूथ डिवाइसेज कनेक्ट रखते हो, चाहे आपका ईयरबड्स हो या ईयरफोन वगैरह हो, तो आपका जो अलार्म है वो साउंड नहीं करता, ना ही इसके अंदर ना ही इसके अंदर, बस आपका फ़ोन वाइब्रेट करता है। ये बग नोटिस हुआ है। और जैसे आप डिस्कनेक्ट कर देते हो अपना है जो, तो उसके बाद यहाँ पे आपका फ़ोन है जो साउंड करने लग जाता है। तो ऐसे में अगर आप अलार्म सेट कर रखे हो और हेडफोन वगैरह यूज करते हो तो अगर आपने वाइब्रेट को नोटिस नहीं किया तो आपका अलार्म मिस हो जाएगा। और ये सेम प्रॉब्लम कॉलिंग के साथ भी है। जी हाँ, अगर आप कॉल वगैरह करते हो तो यहाँ पे आपका अगर ब्लूटूथ डिवाइस कनेक्टेड है तो आपका सिर्फ फ़ोन वाइब्रेट करेगा, ना ही साउंड आएगा इसके अंदर, ना ही आपका है जो यहाँ पे ईयर पीस में आपको सुनाई देगा। तो ये भी थोड़ा सा इरिटेटिंग वाली चीज़ें होती है, क्योंकि ये अभी के टाइम पे सभी में है, पता नहीं कब तक ये सॉल्व होगा।
बट ये एक सीरियस बग है उनके लिए जो कि ब्लूटूथ डिवाइसेज वगैरह यूज़ करते हैं। तो आप मुझे बताना कि क्या आप एवरी टाइम है जो ब्लूटूथ कनेक्ट रखते हो या नहीं। अगर आप भाई नोटिस कर लेते हो फ़ोन के वाइब्रेट होने से कि भाई हाँ फ़ोन आ रहा है, अलार्म वगैरह बज रहा है, तो ठीक है। अदरवाइज मेरी रिक्वेस्ट यही रहेगी कि आप रोम वगैरह डाल रहे हो, चाहे वो कोई सा भी रोम क्यों ना ये हो या फिर कोई डिफरेंट हो, तो जब भी आपका म्यूजिक वगैरह लिसन करते हो उसके बाद अपना डिस्कनेक्ट करके रखना, एवरी टाइम कनेक्ट मत रखना। ऐसे में क्या होगा कि आपका रिंग आएगा और आप नोटिस नहीं कर पाओगे, वाइब्रेट वगैरह और साउंड करेगा नहीं, तो मिस हो सकता है। और पेरेंट्स का अगर कॉल हुआ ना तो भाई चप्पल उड़ता हुआ आएगा और आपको लग जाएगा, तो बच के रहना इस चीज़ों से रिलेटेड, ठीक है। इसलिए ये आप लोग ने कमेंट किया था, मैंने टेस्ट किया और यहाँ पर आपको बता दिया। और रही बात इसे डालना कैसे, तो वही सिंपल सा तरीका होने वाला है, बस wipe flash format and reboot कर देना है। लेकिन हाँ, आपको एफ डब्ल्यू भी फ्लैश करना पड़ेगा, रिकमेंडेड रहेगा। मैं लिंक आपको दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, और आप चाहो तो इसे A D B side load के मेथड से फ्लैश कर सकते हो या फिर ऑरेंज फॉक्स से भी इसे आप इंस्टॉल कर पाओगे। लास्ट में एक गाइड वीडियो में डाल दूंगा जिसे आप देख के अपना इंस्टॉल कर लेना, और आपको ऑलरेडी पता है तो गाइड वीडियो भी देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। Okay, so thanks for watching, tata bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, लाइक नहीं किया तो यार लाइक कर देना ताकि ऐसे रेगुलर अपडेट आपको जो मिलता रहे।